iQOO 9 versus iPhone 11 दोनों का camera comparison करेंगे और देखेंगे Iq का कैमरा कहां पर स्टैंड करता है iPhone 11 के सामने। दोस्तों रियलिटी बताऊं, मैं भी काफ़ी शॉक्ड हूं इसकी camera performance को देखकर, क्योंकि मेरे माइंड में यही था कि ये एक गेम सेंट्रिक और परफॉर्मेंस सेंट्रिक फ़ोन है, लेकिन इसका जो camera performance है काफ़ी उम्मीद से ज़्यादा काफ़ी काफ़ी अच्छा निकला। और दोस्तों इससे एक ठीक एक महीने पहले Oppo Reno7 Pro 5G का कैमरा टेस्ट किया था सेम iPhone 11 के साथ। तो इसमें वीडियो में आपको ये भी पता चल जाएगा, अगर आप कंफ्यूज हो between these two phone Oppo Reno7 Pro 5G और Iq के बीच में कि दोनों में से किसका कैमरा बेस्ट है, तो इस वीडियो में आपको वो भी पता चल जाएगा। और ना केवल कैमरा, दोनों फ़ोन के बीच में आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन है तो वीडियो के लास्ट में मैं आपका सारा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा, बस आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बैक कैमरा से, और बैक कैमरा में डे लाइट परफॉर्मेंस देख लेते हैं। डे लाइट के अंदर दोस्तों आपको एक चीज़ देखने के लिए मिलेगी, इसमें कलर्स कलर्स काफ़ी नेचुरल ले रहा है, हल्के से बूस्टेड ले रहे हैं दोनों ही फ़ोन, Iq हो या iPhone 11 हो, लेकिन थोड़े से कलर बूस्टेड ले रहे हैं। दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि कलर एक्यूरेसी खराब हो, एक तो होती है कलर एक्यूरेसी और एक होता है कलर का बूस्टेड होना, ठीक है, और एक होता है कलर का शिफ्ट होना। तो एक एक्यूरेट कलर होते हैं बिल्कुल नेचुरल कलर, उसी को थोड़ा सा बूस्टेड कर देते हैं तो कलर बूस्ट बन जाते हैं, वो जो कि देखने में थोड़े से आंखों को अच्छे लगते हैं। और कलर शिफ्ट का मतलब दोस्तों ये होता है कि कलर थोड़ा सा चेंज हो गया, कि रेड मान लो पिंक बन गया, पिंक ऑरेंज बन गया, रेड ऑरेंज बन गया, इस टाइप से तो कलर में गड़बड़ हो जाती है। कलर में किसी भी तरीके का वो चेंज नहीं मिलेगा, हाँ थोड़ा सा आपको कलर बूस्ट देखने के लिए मिलेंगे। और दोनों ही फ़ोन काफ़ी आई प्लीजिंग कलर्स ले रहे हैं यहाँ पे। दोनों ही फोटो में आप देख सकते हैं स्काई कलर की, स्काई कलर दोनों में से ही कोई से भी क्लोज टू नेचुरल तो नहीं ले रहे हैं, लेकिन काफ़ी आई प्लीजिंग और आई कैची स्काई कलर्स ले रहे हैं। हल्का सा बेटर यहाँ iPhone 11 परफॉर्म कर रहा है, यानी कि iPhone 11 जिस तरह के स्काई कलर्स ले रहा है अपनी फोटोज़ के अंदर, वो काफ़ी ज़्यादा आई प्लीजिंग एंड डेफिनेटली अच्छा लग रहा है देखने में iQOO 9 से स्लाइटली अच्छा। और थोड़ा सा दोस्तों आप ये देखेंगे कि दोनों ही सैंपल्स में आप देखेंगे तो हल्का सा आपको नजर आएगा कि एप्पल हल्की सी किसी किसी फोटो में वार्म टोन को मेंटेन कर रहा है, यानी कि हल्का सा ज़्यादा वार्मर है आईफोन के सैंपल्स Iq के कंपेरेटिव। और जहां दोस्तों शैडोज की बात आती है, परछाई की बात आती है, परछाई को थोड़ा सा डार्कर डार्कर दिखाता है iPhone 11, थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट भी मेंटेन करता है यहाँ पे iPhone 11। यहाँ दोस्तों आप इसकी पेड़ की स्टेम को देख सकते हैं, दोनों ही फोन्स ने काफ़ी गुड डिटेल्स कैप्चर की है। प्लस इस समय दोस्तों मुझे काफ़ी दिक्कत हुई थी फोकस शिफ्ट करने में, इस पेड़ के ऊपर फोकस लाने में, तो रैंडमली ये थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रहे हैं, दोनों ही फोन्स के अंदर देखने के लिए मिल जाती है, लेकिन क्योंकि रैंडम प्रॉब्लम है तो इसको एज ए मेजर प्रॉब्लम हम काउंट नहीं कर सकते। बाकी दोनों दोनों फोटो हम देख सकते हैं, डिटेल्स हो, शार्पनेस हो, लाइटिंग हो, ब्राइटनेस हो, सब चीज़ एकदम परफेक्टली मेंटेन की है दोनों फोन्स ने। बात करें दोस्तों डायनेमिक रेंज की, तो यहाँ पे सिंपली Iq बेटर परफॉर्म कर रहा है एप्पल से, slightly better, not a major difference, but यहाँ थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर रहा है। उन्नीस इक्कीस का डिफरेंस बोल सकते हैं, इक्कीस Iq और iPhone 19।
तो इस वजह से शैडो की जो डिटेल्स हैं आपको बेटर देखने के लिए मिल जाएंगी iQOO के अंदर। दोस्तों मैंने कुछ सनसेट की फोटो लिए थे शाम के टाइम, आप देख सकते हैं सन को जो परफेक्टली दिखाया है वो आईफोन ने दिखाया है, लेकिन जैसे हम नीचे की बिल्डिंग्स की तरफ देखते हैं वो iQOO में बेटर एक्सपोज्ड हैं, लेकिन iQOO के अंदर सन काफ़ी डल सा लग रहा है। तो यानी कि ओवरऑल बोलें तो ये इमेज आईफोन की काफ़ी अच्छी है। iphone 11 ने यहाँ पे थोड़ा अच्छा मेंटेन किया है क्योंकि सन की वजह से सन अच्छा लग रहा है, iQOO में थोड़ा सा सन डल दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों ह्यूमन सब्जेक्ट की स्किन टोन्स की बात करते हैं। iQOO यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा वाइटिश कलर ले रहा है, यानी कि थोड़ा सा गोरा कर देता है। दूसरी तरफ एप्पल यानी कि iphone 11 आपका ले रहा है रेडिश टिंट, हल्का सा रेड कलर मिक्स कर देता है स्किन टोन के अंदर। यानी कि दोनों ही फोन्स पूरी तरीके से नेचुरल नहीं ले रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं ज़्यादा क्लोज टू नेचुरल, नेचुरलिटी की तरफ ज़्यादा क्लोज कौन है, तो वो यहाँ iQOO है। अब दोस्तों बात करते हैं पोर्ट्रेट सैंपल्स की। पोर्ट्रेट सैंपल यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, दोनों ही फ़ोन्स काफ़ी अच्छे पोर्ट्रेट सैंपल ले लेते हैं, पर जब हम बात करते हैं किसी एक को चुनना हो बेटर कौन है, तो यहाँ डेफिनेटली iQOO बेटर है। एज डिटेक्शन iQOO का बेटर है। प्लस एक चीज़ मैं आपको दोस्तों बताना चाहूँगा, इसके अंदर एक ऑप्शन है पोर्ट्रेट का 2x पे, और 2x करते ही पूरा खेल चेंज हो जाता है। बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे आपको पिक्चर क्वालिटी देखने के लिए मिल जाती है। मतलब जो 2x का जो एक पोर्ट्रेट का जो इफेक्ट है, एक ब्लर इफेक्ट जो है, वो काफ़ी आउटस्टैंडिंग है। अब दोस्तों बात करें लो लाइट की, iQOO के अंदर क्या है दोस्तों कि हद से ज़्यादा, एक लिमिट से ज़्यादा अगर लो लाइट हो जाती है तो ऑटोमेटिकली ये लॉन्ग एक्सपोजर फोटो लेने लगता है। क्यों? तो इसका मतलब आपको फोटो लेने में थोड़ा सा टाइम लेना पड़ेगा और आपका हाथ भी स्टेबल होना चाहिए। तो मैं night mode की बात नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, बिना night mode के ये ऑटोमेटिक लॉन्ग एक्सपोजर में चला जाता है। तो ये क्या करता है दोस्तों, फोटो के अंदर काफ़ी ज़्यादा लाइट फिल कर देता है। आप यहाँ देख सकते हैं, कुछ लोगों को लग सकता है कि ये तो यार थोड़ा सा अननेचुरल है, क्योंकि इतनी ज़्यादा लाइट एनवायरनमेंट में उस समय थी नहीं, तो इतनी ज़्यादा लाइट इसने कैसे भर दी। तो हो सकता है कि थोड़ा सा किसी किसी को अननेचुरल लगे, लेकिन देखने में ज़्यादा ब्यूटीफुल ऑफकोर्स iQOO का लग रहा है। अदरवाइज दोस्तों artificial light condition की बात करें तो यहाँ दोनों ही फ़ोन आउटस्टैंडिंग परफॉर्म कर रहे हैं। हल्का हल्का सा कहीं कहीं मुझे लगता है कि वार्मर टोन अगेन मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है iphone 11। बाकी डिटेल्स हो, शार्पनेस हो, ब्राइटनेस हो, हर चीज़ को परफेक्टली मैनेज कर पा रहे हैं दोनों ही फ़ोन्स। अब दोस्तों बात night mode की। night mode के अंदर दोस्तों iQOO काफ़ी लाइट फील कर रहा है, दूसरी तरफ आईफोन भी काफ़ी अच्छी लाइट फील करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ज़्यादा जो ब्राइटर है वो iQOO लग रहा है यहाँ पे। और ज़्यादा डिटेल्स की अगर हम बात करें, शार्पनेस की बात करें, तो दोनों ही फ़ोन अच्छे तरीके से डिटेल मेंटेन कर पा रहे हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वाइड एंगल की। हाँ, वाइड एंगल आप सैंपल दे सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों वाइड एंगल में कि वाइड एंगल में जनरली लोगों को प्रॉब्लम क्या आती है, जब भी वो वाइड एंगल में मेन कैमरा से वाइड एंगल में स्विच करते हैं तो या तो फोटो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाती है या फिर एक कलर शिफ्ट देखने के लिए मिलता है। लेकिन ये प्रॉब्लम दोनों में से किसी फ़ोन में यहाँ नहीं आपको देखने के लिए मिलती है। बाकी डिटेल्स वगैरह सब कुछ अच्छी मिल जाती हैं। हाँ, मैं ये जरूर बोलना चाहूँगा थोड़ा सा ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट मिल जाता है iphone 11 के अंदर कंपेरेटिव टू iQOO। अब दोस्तों जल्दी चलते हैं वीडियो कैमरा की तरफ, और वीडियो कैमरा के सैंपल शेयर करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। iphone 11 के अंदर आप 4K 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हैं। iQOO के अंदर भी आप रियर कैमरा से 4K 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन आपको जो स्टेबलाइजेशन 4K 30 FPS तक ही मिलेगी Iq के अंदर, वेयर एज आईफोन के अंदर आपको 60 FPS तक Ois stabilization देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पे दोनों ही दोनों ही फ़ोन में काफ़ी अच्छी खासी स्टेबलाइजेशन है। एक तरफ आपको आईफोन के अंदर मिल जाती है Ois और दूसरी तरफ gimbal stabilization मिल जाता है Iq के अंदर, जो कि Ois का ही एक इन्हेंस्ड वर्जन है। It means कि एक तरह का Ois ही होता है ये। तो अभी जो आप स्क्रीन पे सैंपल्स देख रहे हैं दोस्तों, ये हैं 1080 पिक्सल 60 FPS में। आप स्टेबलाइजेशन देख सकते हैं, कलर देख सकते हैं, शार्पनेस देख सकते हैं, ब्राइटनेस देख सकते हैं। तो ओवरऑल मैं ये बोलूँ कि डायनेमिक रेंज की सबसे पहले मैं बात करूँ तो यहाँ पे बिल्कुल Iq अच्छा परफॉर्म कर रहा है डायनेमिक रेंज में, और स्टेबलाइजेशन में भी Iq थोड़ा सा बेटर परफॉर्म कर रहा है। बाकी कलर्स की बात करें, शार्पनेस की बात करें, डिटेलिंग की बात करें, काफ़ी दोनों अच्छे हैं, एज सच कोई बट डिफरेंस यहाँ पे नहीं है। ये दोस्तों कुछ slow motion सैंपल, दोनों ही फ़ोन अपने रियर कैमरा से 1080 पिक्सल 240 FPS तक slow motion कैप्चर कर सकते हैं और सैंपल्स आपकी स्क्रीन पर हैं। अब दोस्तों बात है सेल्फी कैमरा की, दोनों की सेल्फी कैमरा की बात कर लेते हैं और जैसे देख लेते हैं दोस्तों कुछ samples in different different lighting conditions. सबसे पहले हम बात करूँ डायनेमिक रेंज की, अब मैं डे लाइट की बात कर लेता हूँ। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं डे लाइट के सिचुएशंस में, और सबसे पहले बात कर लेते हैं डायनेमिक रेंज की। डायनेमिक रेंज बेटर आपको देखने के लिए मिल जाती है यहाँ पे Iq में, as you can see on your screen. लेकिन हेयर कलर्स आपको बेटर देखने के लिए मिलेंगे आईफोन के अंदर। अगेन वही स्किन टोन थोड़ी सी वाइटिश है Iq के अंदर, थोड़ी सी रेडिश है आईफोन के अंदर। लेकिन अगर मैं पूछूं कि दोनों में से कोई भी पर्सन, कोई भी इंसान चूज़ करना कौन सा चाहेगा, अगेन वो Iq की सेल्फी को ज़्यादा बेटर बताएगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ी स्किन टोन पूरी तरह नेचुरल तो नहीं, लेकिन थोड़ी सी वाइट स्किन टोन लोगों को ज़्यादातर पसंद आती है। और दोस्तों हम portrait मोड की अगर हम बात करें सेल्फी के अंदर, तो यहाँ बिल्कुल बेटर परफॉर्म कर रहा है Iq। जो एज डिटेक्शन है वो यहाँ बेटर Iq के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और जैसे कि आप देख सकते हैं हेयर्स को काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन किया है Iq के अंदर, पूरी तरीके से परफेक्ट तो नहीं, लेकिन आईफोन से यहाँ बेटर परफॉर्म किया है Iq के अंदर एज डिटेक्शन में। अब दोस्तों अगर आपको लो लाइट में सेल्फी लेनी हो तो देखिए लो लाइट के अंदर आप अपने सैंपल्स को यहाँ देख सकते हैं, Iq यहाँ फार बेटर है आईफोन से।
Better exposure, better detailed, natural
skin tone आपको देखने के लिए मिल जाती है Iq के अंदर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं वीडियो कैमरा की। देखिए वीडियो कैमरा में आपको किसी भी तरह का 60 FPS का ऑप्शन नहीं मिलता है। आपको Iq के अंदर 1080 पिक्सल 30 FPS तक का ऑप्शन मिलता है और 720 पिक्सल 30 FPS का, सिर्फ यही ऑप्शन आपको मिलते हैं। लेकिन दूसरी तरफ दोस्तों आईफोन में आपको 4K 60 FPS तक का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ एक बहुत बड़ा एडवांटेज मुझे लगा, यहाँ Iq का कैमरा इस मामले में थोड़ा पीछे रह गया।
बाकी दो
तो दोस्तों ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है एक हज़ार अस्सी पिक्सल तीस एफ पी एस पे। डायनामिक रेंज
अगेन बेटर है Iq में। ये डे लाइट की वीडियो सैंपल है, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। बाकी डिटेल्स की हम बात करें, दोनों की दोनों में सेम है और काफ़ी अच्छी है। स्क्रीन टोन अगेन रेडिश है, थोड़ी सी, थोड़ा सा रेडिश टिंट आपको मिलेगा आईफोन के अंदर और वाइट टिंट
मिलेगा आपको।
Iq के अंदर।
और एक चीज़ बता दूं दोस्तों, दोनों ही फ़ोन में किसी भी तरीके का Ois या gimbal stabilization नहीं मिलता है सेल्फी कैमरा के अंदर। तो दोस्तों बात कर लेते हैं लो लाइट की। अगर आपको बहुत ज़्यादा लो लाइट में वीडियो रिकॉर्ड करनी हो तो कुछ रिजल्ट आपकी स्क्रीन पर, दोनों ही काफ़ी नॉइजी हैं, लेकिन थोड़ा सा कम नॉइजी है यहाँ Iq। बाकी हल्की सी ब्राइटर वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है यहाँ पे Iq। और दोस्तों सेल्फी कैमरा के अंदर किसी भी तरीके का slow motion आपके देखने के लिए नहीं मिलता है Iq के अंदर। अब दोस्तों बात नाइट सेल्फी की। देखिए night mode किसी भी तरीके का आईफोन के अंदर आपको नहीं मिलता है, लेकिन Iq के अंदर एक नाइट का ऑप्शन मिल जाता है सेल्फी कैमरा के अंदर, लेकिन आप उसको यूज़ ना ही करें तो अच्छा होगा। आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट इमेज ले, लेता है ये। तो देखिए इमेज तो सॉफ्ट लेगा, ऑब्वियसली बात है कि लाइट कैमरे दोस्तों सॉफ्टनेस तो आपको ऑब्वियसली देखने के लिए मिलेगी, लेकिन ये लिप्स का देखिए कलर यहाँ पे थोड़ा सा डल कर दिया है, तो थोड़ा सा अजीब सा, और आंखों में अजीब सी वन अगेन ब्राइटनेस, तो चमकीली सी आंखें हैं ना, तो यहाँ थोड़ी सी ये अच्छा नहीं लगा, ये थोड़ी सी नाइट सेल्फी है, इसके अंदर परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती थी। तो दोस्तों मैंने आपको डिफरेंट डिफरेंट lighting condition में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आपको काफ़ी सारे सैंपल वीडियो हो या फोटो हो आपके साथ शेयर कर दिए। इन कंक्लूजन में ये बोलना चाहूँगा, काफ़ी सारी जगह Iq बेटर परफॉर्म कर रहा है iphone 11 से प्लस, लेकिन दोस्तों आईफोन के भी कुछ एडवांटेज हैं जहां आईफोन बाजी मार जाता है, जैसे कि फ्रंट कैमरा के अंदर 60 FPS का होना, 4K 60 FPS तक आप यूज़ कर सकते हैं आईफोन के अंदर, लेकिन Iq में 60 FPS नहीं है। 4K तो छोड़ो, 1080 पिक्सल के अंदर भी 60 FPS नहीं है, 1080 छोड़ो, 720 के अंदर भी, 720 पिक्सल के अंदर भी आप 60 FPS का यूज़ नहीं कर सकते। प्लस रियर कैमरा की दोस्तों बात करें, 4K 60 FPS में स्टडी वीडियो आपको मिल जाती है क्योंकि वहाँ Ois यूज़ हो रहा है आईफोन के अंदर। Iq के अंदर 4K 60 FPS में किसी भी तरीके का स्टेबलाइजेशन देखने के लिए मिलता है। अगर आपको 4K 60 FPS पे वीडियो रिकॉर्ड करनी है तो या तो आपको स्टडी मोड में रिकॉर्ड करनी पड़ेगी, ठीक है, एक जगह रख कर ट्राईपोड पर, या फिर दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा जर्क और सेक देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए Iq और आईफोन में, ठीक है, मैंने आपको क्लियर कर दिया कंफ्यूजन। और बाकी आप किसी भी तरीके का कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं Oppo Reno7 Pro 5G versus iQOO के बारे में। देखिए यहाँ कैमरा के मामले में डेफिनेटली कोई डाउट नहीं है, बेटर परफॉर्म कर रहा है iQOO 9 Oppo Reno7 Pro से। आपको अगर मेरी बातों पर यकीन नहीं है तो अब नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है जहां मैंने Oppo Reno7 Pro को iPhone 11 के साथ कंपेयर किया है। आप अपना डाउट उधर जाके क्लियर कर सकते हैं। वहाँ मैंने सैंपल्स को साइड बाय साइड कंपेयर किया है। वीडियो थोड़ी सी लंबी लेकिन आप देख सकते हैं मैंने इसको टाइम फ्रेम में बांटा हुआ है। और दोस्तों अब अगर मैं अगर आपको कुछ रीजंस देना चाहूँ कि अगर मैं आपकी जगह होता, अगर मुझे दोनों फ़ोन में से कोई कंफ्यूजन है तो मैं किसको चूज़ करता, मैं डेफिनेटली Iq को चूज़ करता। कुछ रीजंस हैं परफॉर्मेंस के अलावा भी, ठीक है। परफॉर्मेंस तो आप जानते हैं iQOO 9 की जो परफॉर्मेंस है, एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक फ़ोन है।
उसके अलावा दोस्तों इसमें जो एडवांटेज है Oppo Reno 7 Pro के ऊपर, वो कैमरे के अंदर ये है दोस्तों कि यहाँ पे आपको gimbal stabilization मिल जाता है, यानी कि एक तरीके का Ois आपको देखने के लिए मिल जाता है। कोई भी Ois नहीं है Oppo Reno 7 Pro में डेफिनेटली। और कैमरा की जो एक कलर एक्यूरेसी है, जो एक अच्छा कलर रिप्रोडक्शन जिसको बोलते हैं हम, वो आपको यहाँ डेफिनेटली बेटर देखने के लिए मिल जाता है iQOO 9 में। प्लस दोनों ही फ़ोन में दोस्तों स्टीरियो स्पीकर्स दिए गए हैं, लेकिन iQOO 9 के जो स्टीरियो स्पीकर्स हैं काफ़ी ज़्यादा लाउड हैं और काफ़ी रिच, उनमें काफ़ी एक रिच साउंड आती है अगर हम कंपेयर करें Oppo Reno 7 Pro से। साथ में गेम खेलते समय दोस्तों जो 4D vibration है उसका भी एक अलग मज़ा है। प्लस 120 वॉट की हाँ आपको फास्ट चार्जिंग देखने के लिए मिल जाती है। तो दोस्तों ये कुछ थोड़े से एडवांटेजेस हैं। अब मुझे नहीं पता कि आपके लिए एडवांटेजेस हैं या नहीं, तो डेफिनेटली मैंने जो अपना ओपिनियन था शेयर कर दिया। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अभी के लिए चलता हूं मैं, और किसी भी तरीके का दोस्तों कोई भी डाउट हो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसको जल्दी से जल्दी क्लियर करने की कोशिश करूंगा।